मद्ध प्रदेश को वैसे तो 6 भागों में बाटा जाता है जिसमें 10 संभाग आते हैं इन 6 भागों में मालवा निमाड, महाकोशल, गौालियर चंबल, मद्ध भारत, विंद और बुंदेलखन अंचल है वहीं बात अकर बुंदेलखन अंचल की करें तो सागर संभाग में 6 जिले आते हैं जिसमें सागर, दमो, टीकमगर, छतरपोर, पन्ना और निवाडी शामिल है वहीं बुंदेलखन अंचल का महात्व हमेशा से रहा है फिर चाहे राजा माराजाओं का दौर हो या आजादी खिलाफ करांती हो या आजादी की लडाई हो या फिर आजादी के बाद राजनेतिक महात हो इस मिट्टी ने समय समय पर जननायकों को पैदा किया है जी हाँ नमस्कार मैं हूँ शिवा पुरो है तो लेकर आया हूँ अपनी खास सीरीज जननायक आज हम बात करेंगे एक ऐसे जननायक की जिसकी कहानी आपको मैं आज सुनाऊंगा ये कहानी है सागर जिले की देवरी विधान सभा से चार बार विधायक रहे जनसंग, भारतिय जनसंग, जनता पाइटी और फिर भारतिय जनता पाइटी के नेता रहे स्वरगिये डॉक्टर परशुराम साहू की एक पढ़ा लिखा नौजवान जो रायपुर से अपनी डॉक्टरी की पढ़ाई कर अपने गाउं वापस आया था लोगों में उसके काफी चर्चे थे, उनके गाउं का कोई नौजवान अब डॉक्टर बन गया है, ये नौजवान था डॉक्टर परशुराम साहू बचपन सही पढ़ाई लिखाई में होश्यार, उदार दिल वाले परशुराम साहू, लोगों की मदद करने में सबसे आगे रहते थे वहीं राश्ट्रिय सेवा का भाव, उनमें रायपूर महाविद्याले में, B.A.M.S की पढ़ाई के दौरान, राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग से जड़कर और गहरा हो गया डौक्टर परशुराम साहू में, छातर जीवन से ही नित्रत्व करने का एक अलग जजबा था तब तो सागर से एक छोटे से गाउं का एक युवा, रायपूर में अपने महाविद्याले के छातर संग का अध्यक्ष चुना गया डिग्री पूरी होते ही वापस अपने गाउं देवरी आये, तो इलाके के लोग उन्हें काफी पसंद करने लगे कहते हैं, डॉक्टरी पेशा समाज सेवी का पेशा है, और जब समाज सेवी ही डॉक्टर बन जाए, तो सोने पर सुहागा की कहावत को चरितार्द कर देता है डॉक्टरी की प्रेक्टिस करते करते, इलाके के लोगों से जुडा हुआ, और धीरे धीरे एक दूसरे के सुख़ुत में उनका आना जाना शुरू हो गया और देखते ही देखते, परशुराम साहु, जनता में लुप्री हो गया इसी बीच प्रदेश और खास करकी सागर जिले की राजनीती में काफी उतल पुतल चल रही थी जहां साल 1956 में मद्द प्रदेश का गठन हुआ, रहली विधानसबा का हिस्सा रही देवरी अब खुद एक विधानसबा बन गई थी विधानसबा बनते ही पहले विधानसबा चुनाओ में यहां कॉंग्रेस के बड़े गांधी वादी नेता वाला प्रशाद मिश्रा विधायक चुने गए देवरी में इस वक्त तक कॉंग्रेस के साथ साथ प्रजा सोशलिस्ट पारटी और जन संग भी जनता के बीच लोगप्रिय होना शुरू हो गए थे लेकिन जन संग अभी भी तीसरी पारटी थी प्रजा सोशलिस्ट पारटी यहां दूसरे नंबर पर आ गई थी उदर साल 1962 के विधानसभा चुनाओ आये और कॉंग्रेस ने यहां मैदान में उतारा शिफ कुमार श्रीवास्ताओ को जबकि प्रजा सोशलिस्ट पारटी ने मैदान में उतारा कृष्ण कुमार कटारे को जन संग ने यहां बाबुलाल सिंग को मैदान में उतारा इस विधानसभा चुनाओ में देवरी की जनता ने कुछ अलग करने का ठान लिया था और इसका ये नतीजा हुआ इस बार चुनाओ जीते प्रजास सोशलिस्ट पारटी के उमीदवार के के कटारे लेकिन यहां एक बात और गौर करने वाली थी कि कॉंग्रेस यहां अब तक तीसे नंबर की पारटी बन गई थी जबकि जनसंग खिसक कर दूसरे नंबर पर आ गई थी इस बदलाओ को जनसंग ने एक उपलबदी के रूप में लिया जनसंग के नेताओं ने अब देवरी में एक ऐसे लोगप्रिये चहरे की तलाश शुरू की जो जनसंग का चहरा बने और जताओ चहरा भी हो वहीं दूसरी तरफ डॉक्टर परशुराम साहू भी डॉक्टरी के साथ साथ समाज सेवा में ज़ादा वक देने लगे आरेसेस से पहले ही जुड़े होने के कारण जनसंग के नेताओं के संपर्क में आ गए और साल 1967 में उन्हें भारती जनसंग ने अपना उमीदवार बना दिया उनका मुकाबला हुआ सिटिंग विधायक कृष्ण कुमार कटारे के साथ साथी कॉंग्रेस ने द्वार का प्रशाद कटारे को मैदान में उतारा साल 1967 में हुए त्रिकोणी ये मुकाबले में डॉक्टर पशुराम साहु जनसंग के उमीद पर खरे उतरे और जनसंग चुनाओ जीत गए इस चुनाओ में कुल 33,505 वोट पड़े जहां भारती जनसंग के डॉक्टर पशुराम साहु को मिले 12,347 वोट वहीं कॉंग्रेस के द्वारी का प्रशाद कटारे दूसरे नमबर पर रहे उन्हें मिले 11,310 वोट जबकि प्रजास सोचलिस्ट पारिटी के कृष्ण कुमार कटारे को 6,611 वोट पर मिले और वो तीसरे स्थान पर रहे डॉक्टर परशुराम साहु ये चुनाओ 10,37 मज से जीत गए वहीं इसके बाद साल 1972 में हुए चुनाओ में डॉक्टर परशुराम साहु एक बार फिर भारती जन्संग के उमीदवार बने उनका मुकाबला एक बार फिर कॉंग्रेस के द्वारी का प्रशाद कटारे से हुआ वहीं संयुक्त सोचलिस्ट पार्टी के उमीदवार कृष्ण कुमार कटारे थी लेकिन इस बाद डॉक्टर परशुराम साहु कॉंग्रेस के द्वारी का प्रशाद कटारे के हाँ तो हार गए इस हार के बाद दॉक्टर परसूराम साहू ने अपनी हार से सबक लिया अपनी कम्यों पर अगले पांस साल तक काम किया साल 1977 में जनता पाई टिकेट टिकेट पर और साल 1980 में बीजेपी के टिकेट पर चुनाव लड़े दोनों ही बार चुनाव में जीत हासिल की इसके बाद साल 1985 में जहां चुनाव हारे वही साल 1990 में फिर वापसी की और चुनाव जीते डॉक्टर परसूराम साहू अपने जीवन में कुल 7 बार विधानसबा का चुनाव लड़े 7 बार देवरी विधानसबा से चुनावी मैदान में उतरे चार बार उन्हें जीत हासिल हुई जबकि तीन बार उन्हें हार का सामना करना पड़ा वहीं दो बार मंत्री भी बने जिसमें पहली बार साल 1967 में सम्रित सरकार में राज्य वित्थ एवन समाज कल्याण विवाग का जिम्मा सौपा गया दूसरी बार साल 1977 में जनता सरकार में उन्हें पहले लोक स्वास्त परिवार कल्याण फिर सिचाई राजमंत्री फिर वनमंत्री बनाया गया डॉक्टर परशुराम साहू ने अपने कारकाल के दोरान कई सारे कारे कराए उन्होंने देवरी विधान सभा में सिचाई के लिए मसूर बावरी मध्यम सिचाई जलाशा योजना को साकार किया हई गाउं के किसानों को बड़े पैमाने पर सिचाई की सुविदा अपलब्द कराई तो वहीं छेतर के लोगों को परेशान ना होना पड़े इसके लिए तैसील और फिर सिविल कोट की स्थापना कराई स्वास्ते सुविदाओं के लिहाद से देखें तो देवरी में 30 विस्तरवाला अस्पताल महराजपूर, गोरजहमर, टड़ा, बरकोट, सहजपूर में प्रात्मिक स्वास्तरकेंद उन्ही के कारेकाल की देन है दस आयरवेदिक अस्पताल, देवरी नगर में होमोपैतिक अस्पताल उन्ही के कारेकाल में शुरू हुआ सिक्षा के छेतर में कई गाओं में हाई स्कूल, मिडल स्कूल खुलवाए छेतर में 20 नगरों में नल जल योजना का शुबारम कराया इसके साथ ही मंडी, बीज प्रक्रिया केंद्र, उप कौशालाय, कॉलेज, टेलीफोन का विस्तार, अनेक सड़कों का निर्माण, आदिवासी, उप योजना, तता बीजली संकर दूर करने के लिए 10 करोल रुपे की 132 केवी के विद्योत उपकेंद्र का शुबारम उनी के कारेकाल में हुआ बुंदेल खंड में पहले जनसंग और फिर भाजपा को मजबूत करने वाले डॉक्टर परशुराम साहु ने अपनी राजनितिक जीवन में संगर्ष किया संगठन में वह प्रदेश उपाद्यक जैसे पदो पर रहे लेकिन आज उनके परिवार की पायटी में ही पूछ परक कम हो गई है उनके बेटे हैमंत साहु अपने पिता की विरासात को समाले हुए आगे बढ़ा रहे हैं वो लगातार छेतर में जन संपर्ग भी करते देखे जाते हैं उन्हें अपने पिता के नाम का जन समर्थन भी मिल रहा है हैमंत साहु देवरी विधान सभा से बीजेपी के टिकेट की दावेदारी कर रहे हैं लंबे समय से पोपाइटी में एहम जिम्मेदारीयों को भी बाखो भी निवा रहे हैं आज जहां चनाओं में टिकेट जाती गत समीकरण और धन बाहुबल देखकर दिया जाता है उस वक्त डॉक्टर परशूराम साहु देवरी विधान सभा में ये सभी गड़त फेल करने वाले नेताओं में थे उनकी जाती के वोटर्स ना तो निर्नायक थे ना ही उनके पास इतना धन था कि उसका प्रभाव उचुनाओं में दिखा पाते एक जमीनी नेता जो हमेशा देवरी की जन्ता के लिए अपना सब कुछ निशावर करने वाला था डॉक्टर परशूराम साहु को हमेशा हम यूँ ही याद करते रहेंगे